सो, सबसे पहले हम बात करेंगे प्रिंस पाइप लिमिटेड के बारे में। अगर हम कल के दिन की बात करें तो कल के दिन इन स्टॉक में हमें एक बहुत ही शानदार तेजी देखने को मिला था, जो कि आप देख सकते हो कि लगभग आठ साढ़े आठ परसेंट की तेजी। और ऐसे नहीं कि पूरे दिन भर की ये तेजी है, ये जो तेजी है सिर्फ और सिर्फ कुछ चंद मिनटों की ये तेजी है, क्योंकि अगर आप इसके ग्राफ को देखोगे तो आप देख सकते हो आप इसके चार्ट के पूरे दिन भर ये स्टॉक एक ही रेंज में एक बहुत ही फ्लैटिश प्रॉफिट दे रहा था। बट एग्जैक्टली बाजार क्लोज होने से कुछ चंद मिनट पहले स्टॉक में इस प्रकार के कमाल के सूटअप देखने को मिले, यानी कि इस बॉटम पे किसी ने जोरदार बहुत ही हैवीली अच्छे खासे बाइंग किया। क्योंकि अगर आप इसके कल के दिन के डिलीवरी परसेंटेज को देखोगे तो आप देख सकते हो कि कल के दिन लगभग इस स्टॉक में पौने चार लाख के आसपास शेयर्स ट्रेड हुए, जिस ट्रेड के वैल्यू लगभग ट्वेंटी फोर करोड़ के आसपास, और उसमें से अस्सी डिलीवरी परसेंटेज देखा जाए तो बयासी परसेंट के किसी ने डिलीवरी परसेंटेज उठाए, यानी कि कल के दिन जितने भी ट्रेड हुआ इन स्टॉक में उसमें से मैक्सिमम हमें डिलीवरी के तौर पे इन स्टॉक में इन्वेस्टमेंट किए गए, जिसके चलते किसी ने दबा के माल खरीदा होगा तब भी जाके स्टॉक में हमें इस प्रकार के कमाल के सुटाप देखने को मिला। और मतलब एक टाइम पे बोल सकते हो कि बाजार क्लोज होकर साढ़े तीन बजे के बाद अगर मार्केट और थोड़ी देर ओपन रहता तो शायद से ये तेजी आपको सात सौ तक भी जाते हुए देखने को मिल जाता। और बाकी अगर आप इसके एक मंथ के ग्राफ को देखोगे तो एक मंथ के ग्राफ में भी कल के दिन की तेजी आपको साफ साफ नजर आ जाएगा, जो कि आप देख सकते हो। इससे पहले पिछले कुछ दिनों से स्टॉक में एक अच्छे खासे प्रेशर आ रहा था, बट कल के दिन की तेजी के बाद ऑलमोस्ट ऑलमोस्ट ये सारी चीजें पॉजिटिव में कन्वर्ट हो चुका है। तो अगर आप इसके शॉर्ट टाइम की परफॉर्मेंस को देखोगे तो आपको अच्छे नजर आएगा, बट अगर आप थोड़े से लॉन्ग टाइम की परफॉर्मेंस को देखोगे तो आज भी प्रिंस पाइप के जो पुराने इन्वेस्टर होंगे वो बहुत ही ज़्यादा डिसअपॉइंटिंग है, बहुत ही ज़्यादा परेशान है, और उसके पीछे का रीज़न है कि इसके नेगेटिव परफॉर्मेंस। अगर आप इसके मैक्सिमम परफॉर्मेंस को देखोगे तो जो मैक्सिमम वाले हैं जिन्होंने शुरुआत में इन्वेस्टमेंट किया होगा दो हज़ार बीस में जब इसकी शुरुआत होता या फिर यहाँ पे, तो वो बहुत अच्छे खासे प्रॉफिट में है, क्योंकि नेट नेट लगभग तीन सौ सवा तीन सौ परसेंट के प्रॉफिट है। बट ये उनके पास है जिन्होंने एग्जैक्टली यहाँ पे यहाँ पे बाय किया होगा, बट जिन्होंने बुल मार्केट के बाद यहाँ पे एंटर किया होगा उसके बाद सो स्टॉक काफी टाइम से बहुत ही लंबे कंसोलिडेशन में, यहाँ तक कि आज भी बहुत सारे लोग जिन्होंने एग्जैक्टली यहाँ पे बाय किया आज वो लगभग नौ परसेंट के नेगेटिव प्रॉफिट में है। वो भी ऐसे नहीं कि सिर्फ एक दो साल के लिए, लगभग लगभग दो हज़ार इक्कीस से लेकर दो हज़ार चौबीस तक लगभग तीन साल से नौ परसेंट के नेगेटिव प्रॉफिट में है, वो भी ऐसे छोटी और ऐसे दमदार कंपनी में। तो इस नेगेटिव परफॉर्मेंस के पीछे का रीजन क्या, मतलब कोई स्टॉक तीन साल से जीरो नेगेटिव में परफॉर्मेंस दे रहे हैं, वो भी ऐसे छोटी कंपनी, जबकि पूरे बाजार तीन साल में निफ्टी ने भी बहुत ही कमाल के प्रॉफिट बना के दिया। उसके कंपनी में अगर हम प्रिंस पाइप की बात करें तो तीन साल के जिसके परफॉर्मेंस है बहुत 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 ज्यादा खराब है। तो उसके पीछे का रीजन क्या है, मतलब क्यों ये स्टॉक मार्केट अच्छे करने के बाद भी, मार्केट टॉप पे होने के बाद भी स्टॉक के साइड से कोई भी खास पार्टिसिपेंट है नहीं। तो इसके पीछे का रीजन है दोस्तों कंपनी के परफॉर्मेंस। अगर आप कंपनी के परफॉर्मेंस को देखोगे तो आपको इजीली समझ में आ जाएगा कि क्यों ये स्टॉक पिछले तीन साल से कुछ खास परफॉर्मेंस दे नहीं पा रहे हैं। जो कि आप देख सकते हो कि दो हज़ार बाईस मार्च में जो इसने पहली बार नौ सौ करोड़ के सेल्स अचीव किया और उसके बाद अभी तक कंपनी के सेल्स एक ही रेंज में छह सौ, साढ़े छह सौ, सात सौ, साढ़े सात सौ इसी रेंज में, सेम उसी के रेंज में कंपनी के जो ऑपरेटिंग है, ऑपरेटिंग प्रॉफिट वो भी एक ही रेंज में नजर आएगा। साथ ही साथ जो कंपनी की नेट प्रॉफिट है, सेम नेट प्रॉफिट भी आपको एक ही रेंज में देख सकते हो कि कभी लॉस तो कभी पैंतीस करोड़ का प्रॉफिट, अगेन चौरानवे करोड़ का प्रॉफिट, फिर डाउन होके बीस करोड़, फिर अगेन अप होके इकहत्तर करोड़, फिर अगेन डाउन होके पैंतीस, अड़तीस करोड़ और इस बार अप होके पचपन करोड़। मतलब बहुत ही ज्यादा अप्स एंड डाउन। अगर इस प्रकार के अगर आपके नंबर में कंसिस्टेंसी होंगे नहीं तो ऊपर से ये छोटी कंपनी है तो ऐसे नंबर को तो बाजार बिल्कुल भी अप्रिशिएट नहीं करेंगे। के पी I T कैसी कंपनी है, वो भी छोटी कंपनी है, लेकिन उसके चार्ट पैटर्न ऐसे है, क्यों? क्योंकि कंसिस्टेंसी वो हर बार क्वार्टरली ईयरली दोनों बेसिस एक अच्छे नंबर प्रेजेंट करते हैं, जिसके चलते उसके चार्ट भी हमें एक तरफा ऊपर देखने को मिल जाते हैं। और प्रिंस पाइप की बात करें तो अगर इस प्रकार के अप्स एंड डाउन्स वाले नंबर प्रेजेंट करेंगे तो बाजार तो ऐसे नंबर को ऊपर के साइड ये बिल्कुल भी अप्रिशिएट नहीं करेंगे। तो क्या अभी इन स्टॉक को जो पुराने इन्वेस्टर है तो क्या इनको लॉस में निकाल दे, क्योंकि भाई तीन साल से स्टॉक इस प्रकार के नेगेटिव रिटर्न बना के दे रहा है, तो क्या अभी लॉस मतलब लॉस में निकाल दे? तो ऐसा बिल्कुल नहीं है, क्योंकि कंपनी के बिजनेस मॉडल की बात करें, कंपनी के बिजनेस खराब नहीं है। जो कि आप देख सकते हो कि नाइनटीन एटी सेवन में कंपनी की शुरुआत हुआ था और company initially manufacture P V C product, it's currently अभी एंगेज हो चुका है manufacture of polymer piping solution. Four type of हमें इनके पाइप देखने को मिल जाता है, जैसे कि C P V C, U P V C, H D P की बात करें या फिर पी पी आर की बात करें। और कंपनी के प्रेजेंस भी हमें अच्छी खासी देखने को मिल जाता है। तो इतना जरूर है कि कंपनी के बिजनेस बिल्कुल भी खराब नहीं है और जो सेक्टर है प्लास्टिक प्रोडक्ट वाले, प्लास्टिक पाइप वाले, इसके डिमांड आगे भी बहुत कमाल की तरह से रहने वाले हैं। और ये जो पाइपिंग वाले इंडस्ट्री है दोस्तों अभी भी छोटी है, तो बहुत ग्रोथ आना बाकी है। जैसे रेट कार्ड के अनाउंसमेंट आपको देखने को मिलेगा तो इन कंपनी की डिमांड आपको फिर से पीक पे जाते हुए आपको देखने को मिल जाएगा। तो ओवरऑल प्रिंस पाइप लिमिटेड की बात करें, लॉन्ग टाइम के लिए कंपनी अच्छी है, तो आप जरूर चाहो तो स्टॉक में लॉस में भी बने रह सकते हो। टाइम लग सकता है बट इतना पोटेंशियल है इस कंपनी के अंदर कि कंपनी लॉन्ग टाइम में जरूर आपको रिकवर करते हुए देखने को मिल सकता है। Then अगला स्टॉक की बात करें और एक दमदार company so Polycab India limited. So Polycab की बात करें तो कल के दिन की बात करें, कल के दिन बाजार में इतने अच्छे रैली होने के बाद भी पॉलीकैब के साइड से कुछ खास परफॉर्मेंस है था नहीं, मतलब लगभग पॉइंट थ्री परसेंट की गिरावट। बाकी पिछले पांच दिनों की बात करें तो गिरा तो ये भी था फोर्थ जून को, जो कि पूरे बाजार गिरा था, इसने भी अच्छे खासा कमबैक किया, जहां से गिरा ऑलमोस्ट उसी लेवल तक रिकवर कर चुका है। बट अगर हम पांच दिन के नेट नेट परफॉर्मेंस की बात करें तो आपको पौने तीन परसेंट के गिरावट नजर आएगा। हाँ, बाकी और अगर हम थोड़े और पुराने डेटा की बात करें जैसे कि एक मंथ, तो एक मंथ वाले को कोई भी प्रॉब्लम है नहीं, क्योंकि आज भी उनके पास नेट नेट लगभग फिफ्टीन से लेके सिक्सटीन परसेंट की प्रॉफिट है और साल भर में नाइन्टी फोर परसेंट और पाँच साल या फिर मैक्सिमम की बात करें तो वो उनके पास तो और भी कमाल के प्रॉफिट है, नौ सौ साढ़े नौ सौ परसेंट के प्रॉफिट है। सो पॉलीकैब इंडिया लिमिटेड की बात करें तो कंपनी अभी तक देखा जाए पिछले चार पाँच सालों में दो हज़ार उन्नीस से लेकर दो हज़ार चौबीस तक एक बहुत ही कमाल की ग्रोथ देखा और कंपनी एकदम अपना ऑल टाइम लैप टाइम है। और अब ये कंपनी छोटी कंपनी से एक लाख करोड़ का बहुत बड़े मार्केट कैप, एक बहुत बड़े ब्लू चिप कंपनी बन चुका है। और सिर्फ इतना ही नहीं, ऐसे नहीं कि एक लाख करोड़ का मार्केट कैप अचीव कर लिया तो आगे ग्रोथ रहेंगे नहीं, आगे भी ये कंपनी एक ब्लू चिप कंपनी होने के बाद भी यहाँ से भी कंपनी आपको एक मिड कैप जैसा आपको रिटर्न बना के दे सकता है। उसके पीछे का रीजन है कि कंपनी के बिजनेस मॉडल और उस बिजनेस में अगर हम बात करें फ्यूचर ग्रोथ, क्योंकि जिस प्रकार के कंपनी के फ्यूचर प्लान है दोस्तों और जिस प्रकार की कंपनी अच्छे खासे इनोवेशन एक्सपांशन करते जा रहे हैं, जिसके लिए आप ऐसा बोल सकते हो आगे भी कंपनी के परफॉर्मेंस आपको इसी प्रकार के देखने को मिल सकता है। और आपको ये भी पता है कि सरकार का या फिर हमारे इंडिया का जिस प्रकार के टारगेट है, जिस प्रकार के विजन है कि पाँच सौ गीगावाट का हम आ, ये टारगेट अचीव करेंगे कब तक, बाई ट्वेंटी थर्टी तक। और उसको जैसे वो एक्सपेक्ट करके चल रहे हैं कि to create significant demand for power transition transmission और केबल में भी आपको इस प्रकार के कमाल की ग्रोथ देखने को मिल जाएगा। और जिसके चलते पॉलीकैब के जो फ्यूचर प्लान है, फ्यूचर ग्रोथ है, वो भी आपको आने वाले तीन साल पाँच साल कंपनी के परफॉर्मेंस आपको इसी प्रकार के देखने को मिल सकता है। और ये चीज़ें मैं नहीं, हमें कंपनी के मैनेजमेंट के साइड से भी हाल ही में इस प्रकार के हमें कमेंट्री भी देखने को मिला था, जो कि उन्होंने कहा था कि पॉलीकैब ने अभी तक तो बहुत ही कमाल की ग्रोथ दिखाया, बट आगे इस ग्रोथ को मेंटेन रखने के लिए इतनी डिमांड है, उस डिमांड को फुलफिल करने के लिए हमें और भी कैपेक्स करने की जरूरत है, जो कि वो करेंगे। यानी कि आने वाले नेक्स्ट दो से तीन साल तक वो हर साल दस बिलियन रुपीस से लेके ग्यारह बिलियन, लगभग हजार करोड़ से लेके ग्यारह सौ करोड़ तक पर साल आपको ये कैपेक्स करते देखने को मिल जाएगा। अपने मैन्युफैक्चर कैपेबिलिटीज कैपेबिलिटीज को वो और भी इंक्रीज करते आपको देखने को मिल जाएगा। और उसी के साथ साथ कंपनी और भी ढेरों सारे प्रोडक्ट के ऊपर वो कंपनी काम करेंगे, जैसे लाइक एक्स्ट्रा हाई वोल्टेज की बात करें, extra high voltage cable, special purpose cable, cable for international business और ऑप्टिकल फाइबर केबल की बात करें तो इन चीज़ों में भी कंपनी आगे आपको और भी अच्छी तरह से आपको काम करते देखने को मिल जाएगा। और उसी के साथ साथ हाल ही में इस कंपनी को गवर्नमेंट के साइड से, अगर हम आर डी एस एस के साइड से बात करें तो उनको एक अच्छे खासे ऑर्डर मिला जिसके लगभग अड़तालीस बिलियन के आसपास है।
और उसी के साथ साथ ये कंपनी आगे भी वो कंटिन्यूसली वो फोकस कर रहे हैं कि वो और भी न्यू कुछ प्रीमियम प्रोडक्ट आपको लॉन्च करते देखने को मिल जाएगा across the categories, like wire की बात करें, फैंस की बात करें, स्विच स्विच गियर, इन चीज़ों में कंपनी आगे भी आपको न्यू न्यू प्रोडक्ट वो आपको लॉन्च करते हुए देखने को मिल जाएगा। और बाकी अब इनके ये भी टारगेट है, एक तो कंपनी की जो वायर एंड केबल वाले बिजनेस है, जो कंपनी के मेन बिजनेस है, वो तो बहुत ही कमाल की ग्रोथ दिखा रहे हैं, जो कि हमने क्वार्टर फोर में देख भी लिया, और आगे भी ये डब्ल्यू एन सी वाले बिजनेस अच्छे करने वाले हैं। बट इनका साथ साथ ये भी फोकस रहेगा कि नेक्स्ट दो से तीन क्वार्टर में कंपनी के जो एफ एम ई जी वाले बिजनेस है, जो कि लगभग ये भी नौ दस परसेंट की कॉन्ट्रीब्यूशन देता है, ये भी आपको आने वाले टाइम में बहुत अच्छे खासा आपको कम बैक करते देखने को मिल जाएगा। सो ओवरऑल इन सारी चीज़ों को जोड़ के देखा तो अभी तक जो पॉलीकैब के परफॉर्मेंस रहा बहुत कमाल के रहा, बट आने वाले दो हज़ार तीस से लेकर पैंतीस पैंतीस तक जो रहेंगे आने वाले लगभग पाँच दस साल इन कंपनी के लिए और भी कमाल के रहने वाले। तो बस इतना कहना चाहूँगा, जितना लंबी अवधि बने रहोगे इस सेक्टर के लीडिंग कंपनी है तो एक एडवांटेज भी मिल जाता है कि एटलीस्ट सारी चीज़ों को वो मैनेज कर लेंगे और ग्रोथ भी बहुत कमाल के, तो आप बिंदास लंबी अवधि के लिए बने रह सकते हो। अब इसके नेक्स्ट परफॉर्मेंस की बात करें तो सेवन थाउजेंड को जैसे वो ब्रेकआउट देगा, अगला टारगेट आपको आठ हज़ार से लेकर नौ हज़ार का टारगेट भी बहुत ही ईजिली और शॉर्ट टाइम में देखने को मिल सकता है। अगला स्टॉक की बात करें तो Ethos Limited. So Ethos Limited की बात करें, हाँ अगर आपको ऐसा कोई पॉलीकैब जैसे स्टॉक ढूंढना ही है कि लॉन्ग टाइम में ऐसे आपको नौ सौ हज़ार परसेंट प्रॉफिट बना के दे, बट अभी छोटी कंपनी हो तो एथॉस के बारे में विचार कर सकते हो। ऐसे नहीं कि कल के दिन स्टॉक सात परसेंट भागा इसलिए मैं कंसिडर कर रहा हूँ, तो ऐसा बिल्कुल भी नहीं। जब से कंपनी शुरुआत तब से ही मैं शुरुआत से स्टॉक को कवर कर रहा हूँ। शुरुआत में तो ये सिर्फ दो हज़ार का मतलब एक डेढ़ हज़ार के मार्केट कैप थे, आज पाँच हज़ार करोड़ के। तो सोचो यहाँ से भी कंपनी अगर पॉलीकैब जैसे मार्केट कैप बना लेते हैं एक लाख करोड़ का, तो यहाँ से भी आपका पैसा बीस गुना आपको मतलब बीस गुना आपका मतलब कैपिटल ग्रो हो सकता है। रिस्क भी उतना ही है कि छोटी कंपनी आगे ग्रो कर पाएंगे कि नहीं कर पाएंगे, बट इसकी जो बिजनेस मॉडल है लग्जरी, ये प्रीमियम वॉचेस रिटेल प्लेयर है जिसमें normally thirty percent market share और जो लग्जरी प्रीमियम वॉच है उसमें ट्वेंटी परसेंट मार्केट शेयर है। और अगर आप इसके ब्रांड को देखोगे तो आपको ओमागी जैसे बड़े बड़े आपको इनके ब्रांड भी देखने को मिल जाएगा। जिस प्रोडक्ट का जो रेंज है आप देख सकते हो, इस प्रकार के हमें टेन लाख पर हमें वॉचेस देखने को मिल जाता है। मतलब बहुत ही, जैसे मैंने कहा कि लग्जरी प्रीमियम वॉच है, तो बिजनेस मॉडल तो बहुत कमाल के है जो कि फ्यूचर में डिमांड है। इस प्रकार के लोगों की इनकम ग्रो हो रहा है तो इस चीज़ों का डिमांड बहुत ही अच्छी तरह से ग्रो भी हो रहा है और आगे भी पाँच दस साल ये बिजनेस और भी कमाल की ग्रो हो सकता है। जिन अभी ये कंपनी कुछ भी प्रॉफिट दिया नहीं, यहाँ से भी कंपनी बहुत बड़ी कंपनी बनने का पूरा दमखम रखता है। तो अगर आपको रिस्क लेना है तो छोटी कंपनी रिस्क मतलब प्रॉफिट कमा के मिल सकता है, बट रिस्क भी उतना ही है। तो अगर आप चाहो तो इसके इसके बारे में आप जरूर कंसिडर कर सकते हो। Then आखिरी स्टॉक की बात करें तो टी वी एस मोटर। अगर हम कल के दिन की बात करें तो एक फ्लैटिश परफॉर्मेंस था। बाकी पिछले साल भर की बात करें तो साल भर में अस्सी परसेंट और पाँच साल की बात करें तो पाँच साल में इसने बहुत ही कमाल के परफॉर्मेंस बना के दिया अपने इन्वेस्टर को, लगभग चार सौ परसेंट। और उसी के बीच में हाल ही में इन्होंने वन टू फोर का बोनस भी डिक्लेयर किया। तो भाई जिसके पास है उनके लिए गुड न्यूज़ है, जिसके पास है नहीं तो बोनस स्प्लिट के चलते किसी भी स्टॉक के जाने की जरूरत है नहीं। अच्छे कंपनी में बने रहोगे तो उस प्रकार के बोनस स्प्लिट आपको उन अच्छे स्टॉक में भी फ्यूचर में देखने को मिल सकता है।